बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में अंग्रेजी विषय में बुक बी हाइव से द साउंड ऑफ म्यूजिक भाग एक व दो। कक्षा दस में संस्कृत व्याकरण विषय में समास।
बच्चों, हमारी कहानी आज हम जो शुरू करेंगे उसका नाम है द साउंड ऑफ म्यूजिक। और ये किसके बारे में है? ये है एक ताल वादक जिनका नाम है एवलिन ग्लेनी। उन्हीं के जीवन के ऊपर ये कहानी बनी है। चलो करते हैं शुरू। Rush hours crowds jostle for position on the underground train platform. तो क्या हो रहा है, कहानी की शुरुआत कहाँ से हुई है? जो, जब व्यस्त समय होता है, जब सबसे ज़्यादा लोगों को जल्दी होती है अपने ऑफिस जाने की, भीड़, स्कूल जाने की, है ना, बाकी सब जगह जाने की, उस समय में जो सारी भीड़ थी, जो क्राउड था, वो क्या कर रहा था बच्चों? वो क्राउड धक्का दे रहा था एक दूसरे को, यानी कि जौसल कर रहा था, धक्का दे रहा था एक दूसरे को। और धक्का दे क्यों रहा था? क्यों? क्योंकि उनको अपनी जगह हासिल करनी थी। कहाँ पे? वो जो नीचे ट्रेन जाती है ना, उस ट्रेन के अंदर उनको अपनी जगह हासिल करनी थी। इसीलिए क्या हो रहा था, वहाँ पे लोग एक दूसरे के साथ क्या कर रहे थे, एक दूसरे को धक्का दे रहे थे। A slight girl looking younger.
17 years was nervous yet excited as if as she felt vibrations of the approaching train. तो किसके बारे में बात कर रहे हैं बच्चों? अब एक छोटी सी लड़की के बारे में बात कर रहे हैं। स्लाइट गर्ल, स्लाइट का मतलब होता है छोटी सी लड़की, जो कि सत्रह साल से भी छोटी लग रही थी। वो एक तरफ कैसी थी? उस लड़की को एक तरफ बेचैनी हो रही थी, वो एक तरफ कैसी थी? नर्वस थी, लेकिन साथ ही साथ वो बहुत ही ज़्यादा उत्साहित भी थी, वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड भी थी। और वो एक्साइटेड भी थी, उत्साहित भी थी और साथ ही साथ वो बेचैन भी थी। पर क्यों थी भाई? क्योंकि उसको क्या महसूस हुआ? एक कंपन महसूस हुआ, वाइब्रेशन महसूस हुए। और किसका कंपन था? एक पास आती हुई ट्रेन का, अप्रोचिंग ट्रेन। अप्रोचिंग ट्रेन का मतलब होता है कोई पास आती हुई चीज़। अब अगर मैंने ट्रेन की बात करी है तो वो ट्रेन हो जाएगा, अगर मैं बोलूँ अप्रोचिंग कार तो क्या होगा? पास आती हुई कार, है ना। पर इस लड़की को महसूस हो रहे थे कंपन एक पास आती हुई ट्रेन के। It was her first day at the prestigious Royal Academy of Music in London. तो उसका पहला दिन था। एक बहुत ही प्रतिष्ठित एक एकेडमी है बच्चों लंदन के अंदर। प्रेस्टीजियस का मतलब होता है प्रतिष्ठित, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा नामी गिरामी। तो वहाँ पे लंदन में एक एकेडमी है, किसकी? संगीत की। उसका नाम क्या है? रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक, है ना। वहाँ पे क्या हो रहा था? वो वहाँ के लिए जा रही थी, आज उसका वहाँ पे पहला दिन था। And daunting enough for any teenagers fresh from a Scottish farm. और ये जो चीज़ है भाई, इतनी मशहूर, इतनी प्रतिष्ठित स्कूल के अंदर जाना, है ना, वो कैसा है, अपने आप में बहुत ज़्यादा कठिन हो जाता है, डॉन्टिंग हो जाता है, कठिन हो जाता है उस बच्चे के लिए जो कि कहाँ से है भाई, स्कॉटलैंड के एक गांव से है, स्कॉटिश फार्म से है वो एक, है ना। But this aspiring musician faced a bigger challenge than most. लेकिन ये जो बहुत ही ज़्यादा महत्वाकांक्षी संगीतकार है, एस्पायरिंग मतलब महत्वाकांक्षी, और म्यूजिशियन बच्चों, म्यूजिशियन कौन होता है? संगीतकार। तो ये शब्द तो इस कहानी के लिए आप याद ही कर लें, म्यूजिशियन का मतलब क्या होता है? संगीतकार। और ये जो संगीतकार है कैसा है? बहुत ही ज़्यादा महत्वाकांक्षी है। इस महत्वाकांक्षी सं, संगीतकार ने इससे भी कई बड़े बड़े चैलेंजेस झेले हैं, चुनौतियाँ। चैलेंज का मतलब क्या होता है? चुनौतियाँ। इस संगीतकार के आगे तो और भी ज़्यादा मुश्किल चुनौतियाँ आई हैं, लेकिन कौन सी मुश्किल चुनौतियाँ देखें।
She was profoundly deaf. वो कैसी थी? पूर्णतया बहरी थी बच्चों। प्रोफाउंडली, प्रोफाउंडली मतलब पूर्णतया, पूर्णतया पूरी तरीके से। और डेफ कौन होता है? जो कि सुन ना सके। तो कितना अजीब लग रहा है कि भाई एक संगीतकार जो कि सुन ही नहीं सकता, है ना, ऐसा कैसे हो सकता है? पर ऐसा हुआ है। अब देखिए आगे किसके बारे में बात है। Evelyn Glennie's loss of hearing had been gradual. तो किसके बारे में बात थी? वो सत्रह साल से भी छोटी दिखने वाली लड़की, और उसका नाम क्या है बच्चों? एवलिन ग्लेनी, है ना। हम इन्हीं एवलिन ग्लेनी की ये कहानी पढ़ रहे हैं। तो क्या बता रहे हैं उनके बारे में कि एवलिन ग्लेनी की जो सुनने की जो शक्ति थी, है ना, वो कैसी थी? नियमित थी। वो उनकी जो सुनने की शक्ति जो कम हो रही थी, ग्रेजुअल होना मतलब नियमित होना, इस शक्ति का क्षीण होना कैसा था? नियमित था। Her mother remembers noticing something was wrong when the eight-year-old Evelyn was waiting to play the piano. तो एवलिन ग्लेनी की जो मदर थी, उनकी जो मम्मी थी, उनको ये चीज़ याद है, रिमेंबर्स मतलब उनको ये चीज़ याद है कि उन्होंने ध्यान दिया था, नोटिस किया था कुछ, है ना। नोटिस करना मतलब किसी चीज़ के ऊपर ध्यान देना। और उस क्या थी वो चीज़ जिसके ऊपर उन्होंने ध्यान दिया था? वो ये चीज़ की थी कि एवलिन ग्लेनी जब केवल आठ साल की थी और अपने पियानो के पास में वेट कर रही थी, तो उस बच्ची के साथ में कुछ गड़बड़ थी। क्या गड़बड़ थी देखें। They called her name and she didn't move. उन लोगों ने उसका नाम पुकारा और वो हिली भी नहीं। I suddenly realized she hadn't heard. और अचानक से मुझे इस बात का एहसास हुआ, रियलाइज्ड हुआ, सडनली, सडनली मतलब अचानक से, और रियलाइज होना मतलब एहसास होना। मुझे अचानक से इस बात का एहसास हुआ कि उसने तो सुना ही नहीं। सेज इजाबेल ग्लेनी। और ये बात किसने बोली? इजाबेल ग्लेनी, यानी कि एवलिन ग्लेनी की मदर, उनकी माता जी का नाम क्या था बच्चों? Isabel Glennie. For quite a while, Evelyn managed to conceal her growing deafness from friends and teachers. तो काफ़ी समय तक एवलिन ये जो अपनी, अ, जो वो उनको बहरापन हो रहा था, इस चीज़ को वो छुपाने में, कंसील करने में, कंसील करना मतलब किसी चीज़ को छुपाना, काफ़ी समय तक तो अपने इस बहरेपन को छुपाने में, किन लोगों से बच्चों? अपने दोस्तों से, अपने अध्यापकों से, इस छुपाने को वो कामयाब हो चुकी थी, है ना। किसी को नहीं पता था कि उनके अंदर बहरापन आ रहा है, उनको अब कम सुनाई दे रहा है धीरे धीरे करके। But by the time she was eleven, her marks had deteriorated and her headmistress urged her parents to take her to a sep-, a specialist.
लेकिन जब वो 11 साल की हुई तब क्या हुआ, उनके जो मार्क्स थे वो धीरे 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 कैसे होने लगे, बिगड़ने लगे। डेटरेट होना, डेटरेट होना मतलब बिगड़ना, कम होना। जैसे पहले मान लो उस, अ, स्कूल में उनमें उनके 10 में से 10 आते थे, तो अब उनके कैसे आने लगे, 10 में से 6, फिर 10 में से 5, इस तरह से कम होने लगे। And her headmistress urged her parents to take her to a specialist. और वो जो उनकी अध्यापिका थी, हेडमिस्ट्रेस थी स्कूल की, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एवलिन ग्लेनी के माता-पिता से विनती की, अर्ज किया मतलब विनती की कि उसको किसी विशेषज्ञ के पास ले जाया जाए। स्पेशलिस्ट होता है एक विशेषज्ञ। It was then discovered that her hearing was severely impaired as a result of gradual nerve damage. और तब ये पाया गया या तब ये चीज़ खोजी गई, क्या खोजी गई या क्या पाया गया कि एवलिन ग्लेनी का जो सुनने की शक्ति थी वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी। इम्पेयर होना मतलब ख़राब हो गई थी। और इस खराबी का कारण क्या था? क्यों इस खराबी का कारण ये था कि उनके जो दिमाग की जो नसें थी उसमें क्या हो रहा था, नियमित तौर से क्षति पहुंच रही थी। ग्रेजुअल नर्व डैमेज, ये देख रहे हैं आप, इसका मतलब क्या है ग्रेजुअल नर्व डैमेज का? इसका मतलब है नियमित तौर से नसों को क्षति पहुंच रही थी। They were advised that she should be fitted with hearing aids and sent to a school for the deaf. और उनको ये परामर्श दिया गया, किनको बच्चों? एवलिन ग्लेनी के माता-पिता को ये परामर्श दिया गया, यानी कि एडवाइस किया गया उनको, है ना। ये परामर्श दिया गया कि एवलिन ग्लेन, ग्लेनी के कानों में एक सुनने की मशीन लगा दें, हियरिंग एड्स। हियरिंग एड्स क्या करते हैं बच्चों? ये एक तरह की मशीन होती है जो सुनने की शक्ति को थोड़ी सी बढ़ा देती है। कैसी दिखती है वो देखो, ये आपके सामने फोटो बनी हुई है ना, ये मशीन बिल्कुल ऐसी ही दिखती है। इसको क्या करते हैं, कानों में लगा देते हैं, तो इससे क्या होता है, थोड़ी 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 आवाज़ हमें आती है, पूरी तरीके से बहरा नहीं होता व्यक्ति। And sent to a school for the deaf. और ये भी परामर्श दिया गया कि उनको किसी ऐसे विद्यालय में भेजा जाए जो किनके लिए है, जो खासकर बहरे लोगों के लिए है। Everything suddenly looked black, says Evelyn. और एवलिन क्या बोलती है कि अचानक से सब कुछ कैसा हो गया, अंधकारमय हो गया।
But Evelyn was not going to give up. लेकिन एवलिन हार मानने वाली नहीं थी। She was determined to lead a normal life and pursue her interest in music. और वो कैसी थी? उन्होंने ये दृढ़ संकल्प कर रखा था, वो डिटरमिन्ड थी, ठीक है। उन्होंने ये दृढ़ संकल्प कर रखा था कि वो अपना जीवन बिल्कुल आम व्यक्ति के जीवन की तरह ही जिएंगी और क्या करेंगी, वो परसू करेंगी, मतलब अनुसरण करेंगी। किस चीज़ का? जो उनका इंटरेस्ट था, जो उनकी दिलचस्पी थी, किसमें? संगीत में। तो उन्होंने क्या फैसला किया एवलिन ने कि मैं हार नहीं मानूँगी और मेरी जो दिलचस्पी है संगीत के अंदर, मैं उसके, उसके लिए मेहनत करूँगी, उसी, उसके लिए मैं क्या करूँगी, उसका अनुसरण करूँगी। One day she noticed a girl playing a xylophone and decided that she wanted to play it too. एक दिन उन्होंने ये देखा कि एक लड़की क्या बजा रही है, एक जाइलोफोन। जाइलोफोन क्या है बच्चों? एक तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है। और वो कैसा दिखता है ये देख रहे हैं आप, ये वाली तस्वीर आप लोगों के लिए जो लगाई गई है, ये वाली तस्वीर है बिल्कुल जैसा जाइलोफोन दिखता है, है ना। तो क्या किया एवलिन ग्लेनी ने कि एक दिन उनको दिखी कि एक लड़की ने जाइलोफोन बजा रही, बजा रही है और ऐसा देख के उनकी भी इच्छा हुई कि वो भी जाइलोफोन बजाए। Most of the teachers discouraged her, but percussionist Ron Forbes spotted her potential. जो ज़्यादातर जो अध्यापक थे वो क्या करते थे, एवलिन ग्लेनी को क्या करते थे बच्चों, हतोत्साहित करते थे। लेकिन एक परकशनिस्ट, परकशनिस्ट, परकशनिस्ट कौन होते हैं बच्चों? ये वो व्यक्ति होते हैं जिनको हम बोलते हैं तालवादक, है ना। और उस तालवादक का नाम क्या था? रॉन फोर्ब्स। रॉन फोर्ब्स को क्या किया रॉन फोर्ब्स ने? उन्होंने ये देखा कि इस लड़की में क्या है, पोटेंशियल है। पोटेंशियल है मतलब सामर्थ्य है, है ना। रॉन फोर्ब्स को ये बात पता चली। He began by turning two large drums to different notes. तो उन्होंने क्या किया, जो दो ड्रम्स थे, अब ड्रम्स क्या होता है बच्चों, पहले हम ये जान लेते हैं ना। ये जो ड्रम्स है ना, ड्रम्स कैसे दिखते हैं, ये देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये ड्रम्स होते हैं, है ना। कुछ, अ, थोड़ी सी नीचे की तरफ होते हैं और कुछ थोड़ी सी ऊपर की तरफ, और ये भी एक बहुत बड़ा ड्रम है। तो जो रॉन फोर्ब्स थे, जो तालवादक थे, उन्होंने क्या किया कि जो दो बड़े-बड़े ड्रम्स थे ना, उनके ऊपर दो अलग-अलग धुनें बजानी शुरू की।
Don't listen through your ears, he would say. और उन्होंने क्या बोला कि अपने कान से मत सुनो, try to sense it some other way, और इसको महसूस करने की कोशिश करो किसी और तरीके से। Says Evelyn. Suddenly I realized I could feel the higher drum from the waist up and the lower one from the waist down. तो एवलिन क्या बोली कि अचानक से उनको इस बात का एहसास हुआ कि वो जो ड्रम था जो ऊपर की तरफ रखा हुआ था उसको वो अपने कमर से ऊपर, अ, के भाग में महसूस कर पा रही थी, और जो ड्रम नीचे की तरफ रखा हुआ था उसके ऊपर जो धुन बज रही थी वो उनको अपने कमर के नीचे के भाग में महसूस हो रही थी। वो धुन वो महसूस कर पा रही थी बच्चों, वो सुन नहीं सकती थी, है ना, पर वो महसूस तो कर सकती थी, और यही वो तालवादक रॉन फोर्ब्स चाहते थे। Forbes repeated the exercise and soon Evelyn discovered that she could sense certain notes in different parts of her body. तो जो फोर्ब्स थे, जो रॉन फोर्ब्स थे, उन्होंने यही चीज़ बार-बार करनी शुरू की और तब एवलिन को ये एहसास हुआ, उसको ये डिस्कवर हुआ, उसने ये खोजा, उसने ये पाया। क्या पाया, उसने क्या जाना कि वो अलग-अलग तरह की धुनों को अपने शरीर के अलग-अलग अंगों में महसूस कर सकती हैं। I had learned to open my mind and body to sounds and vibrations. और क्या बोली इसमें एवलिन? वो ये बोली कि ये जो, अ, साउंड्स है, जो वाइब्रेशन है, जो ध्वनि है और जो कंपन है, वो अपने दिमाग में और शरीर में मैं महसूस कर सकती हूँ। पर कैसे? मैं ऐसे महसूस कर सकती हूँ कि मैंने अपने दिमाग की जो, अ, जो लिमिट थी उसको बढ़ा दिया था। मैंने कोशिश की थी मैं अब खोल के सोच सकूँ कि किस तरह मैं इन अलग-अलग धुनों को महसूस कर सकती हूँ। The rest was sheer determination and hard work. और बाकी सब तो केवल क्या था, एवलिन का दृढ़ निश्चय था और क्या था, मेहनत थी। डिटर्मिनेशन मतलब दृढ़ संकल्प। तो बच्चों हम किसके बारे में जाना है अभी हमने इस कहानी में, एवलिन ग्लेनी के बारे में, कि वो सुन नहीं सकती थी लेकिन फिर भी वो काफ़ी मशहूर तालवादक बनी। और उसकी शुरुआत कब हुई? जब वो किससे मिली? एक तालवादक रॉन फोर्ब्स से। और उन्होंने सिखाया उन्हें, क्या सिखाया कि जो संगीत है उसको सुनने की नहीं बल्कि महसूस करने की कोशिश करो अपने बाकी अंगों से। और जब उन्होंने ऐसा किया एवलिन ग्लेनी ने, तो क्या हुआ, वो बहुत सारी धुनें महसूस करना सीख गई।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा नौ में अंग्रेजी विषय में बुक बी हाइव से द साउंड ऑफ म्यूजिक भाग दो।
बच्चों हम एक बहुत ही प्रेरणादायक कहानी पढ़ रहे हैं जो है किसके बारे में, एवलिन ग्लेनी के बारे में। वो कैसी थी? वो एक मशहूर ताल वादक थी बच्चों, पर उनके जीवन में वो चीज़ें वैसी नहीं थी जैसे हम लोगों के आम जीवन में होती है। भाई कैसे?
वो भले ही बहुत ज़्यादा अच्छी थी वो संगीत में, पर असल बात तो ये थी कि वो सुन नहीं सकती थी। वो कैसी थी? वो बहरी थी, या उनके सुनने की शक्ति हम ये कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा कम थी। और एक संगीतकार बनने के लिए सुनना कितना ज़्यादा ज़रूरी है ये तो हम सब जानते हैं। अब हम ये जानेंगे कि एवन एवलिन ग्लेनी के जीवन में और क्या-क्या चीज़ें हुई और क्या-क्या घटनाएँ हुई, और हम उन्हीं ये सारी बातें कैसे सुनेंगे, कैसे देखेंगे भाई, उन्हीं के शब्दों में जो वो खुद, जो बातें उन्होंने खुद के बारे में कही हैं, हम उसी रूप से उसको पढ़ने वाले हैं। चलो देखते हैं। She never looked back from that point onwards. तो बच्चों किस पॉइंट के बारे में बात हो रही है यहाँ पे? आप लोगों ने पिछला वीडियो देखा था कि नहीं देखा था? देखा होगा। उस वीडियो के अंदर हमने अंत में जाना था कि एक बहुत अच्छे तालवादक थे जिनका नाम क्या था? रॉन फोर्ब्स। तो रॉन फोर्ब्स ने एवलिन को ये कहा था कि किसी भी संगीत को सुनने की कोशिश मत करो, तुम सुन ही नहीं सकती हो, है ना, तो कोशिश का फ़ायदा नहीं है। लेकिन संगीत को, किसी धुन को महसूस करने की कोशिश करो, है ना। और एवलिन ने ऐसा ही किया। एवलिन को वो जो धुन थी या कोई भी धुन थी वो अपने शरीर के अलग-अलग अंगों में वो महसूस कर सकती थी। और इस पॉइंट के बाद में, है ना, उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। She toured the United Kingdom with a youth orchestra, and by the time she was 16, she had decided to make music her life. तो बच्चों क्या बता रहे हैं कि एवलिन ग्लेनी ने यूनाइटेड किंगडम का एक, क्या है यूनाइटेड किंगडम भाई, एक बहुत बड़ा देश है, हमें पता ही है ये बात तो। तो वहाँ का वो दौरा करती थी, और दौरा किसके साथ करती थी? यूथ ऑर्केस्ट्रा। ऑर्केस्ट्रा क्या होता है बच्चों? एक तरह का बैंड होता है, है ना। उनके साथ में उन्होंने यूनाइटेड किंगडम का दौरा किया। और इसी पॉइंट पे जब वो केवल कितने साल की थी, 16, यानी कि 16 वर्ष की थी, तब उन्होंने ये फैसला कर लिया कि वो म्यूज़िक में ही क्या करेंगी, म्यूज़िक को ही अपना जीवन बना लेंगी। तो बच्चों अभी तक हमें क्या लग रहा था कि भाई 17 साल से भी छोटी उम्र की एक छोटी सी लड़की है, पर असल में तो वो केवल कितने साल की थी भाई, 16 साल की उम्र तक तो उनको ये पता चल गया कि वो म्यूज़िक को, धुनों को, संगीत को अपने शरीर में महसूस कर सकती हैं। यूनाइटेड किंगडम भी गई एक बैंड के साथ में, और उन्होंने फैसला कर लिया 16 साल की छोटी सी उम्र में कि अब वो संगीत को ही अपना जीवन बना लेंगी।
She auditioned for the Royal Academy of Music and scored one of the highest mark in the history of the academy. तो उन्होंने क्या किया, एवलिन ने स्वर परीक्षण किया था। स्वर परीक्षण का मतलब ये है बच्चों, जब वो अपने संगीत का जो उनको ज्ञान है उसका उन्होंने एक टेस्ट दिया था। कहाँ पे? रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक। हमने शुरुआत में पढ़ा था फर्स्ट वीडियो में, लंदन के अंदर है ये। और जब उन्होंने वो ऑडिशन दिया और उसके मार्क्स आए तो ये पता चला कि वो जो अंक उनको हासिल हुए थे वो अब तक के इतिहास में सबसे ज़्यादा अंक थे। She gradually moved from orchestral work to solo performances. और धीरे धीरे, ग्रेजुअली, ग्रेजुअली का मतलब हम अभी तक कितनी बार पढ़ चुके हैं, दो तीन बार पढ़ चुके हैं ना, आप लोगों को भी ये शब्द याद हो गया होगा। ग्रेजुअल मतलब धीरे धीरे या फिर नियमित तौर से, है ना। तो उन्होंने धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, ऑर्केस्ट्रल वर्क, ऑर्केस्ट्रल वर्क मतलब एक बैंड के साथ, सबके साथ मिलके काम करने की बजाय उन्होंने धीरे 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 क्या किया, अकेले क्या करना शुरू किया, परफॉर्मेंस देना, अकेले प्रदर्शन करना शुरू किया। At the end of her 3-year course, she had captured most of the top awards. और तीन साल के उस कोर्स में, है ना, जो वो जहाँ पे वो कोर्स कहाँ कर रही थी, रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक में, वो तीन साल का कोर्स था, वो सिलेबस था। अब वो तीन साल के कोर्स में उनको क्या हुए थे हासिल, बहुत सारे अवार्ड्स, बहुत सारे टॉप अवार्ड्स, बहुत सारे इनाम। कैप्चर करना मतलब ले लेना या फिर हासिल कर लेना। इसका मतलब हम क्या जान रहे हैं बच्चों कि एवलिन ग्लेनी बहुत अच्छी संगीतकार थी, बहुत ही अच्छा उनको ज्ञान था संगीत के बारे में, भले ही उनकी उम्र बहुत ही छोटी थी। And for all this, Evelyn won't accept any hint of heroic achievement. और इन सब के लिए भले ही उन्होंने इतना कुछ हासिल कर लिया, उनको इतने सारे इनाम मिल गए, लेकिन फिर भी किसी जैसे फिल्म में एक हीरो को हम क्या करते हैं, एक उपलब्धि देते हैं, देते हैं कि नहीं देते? तो यही उपलब्धि जब बहुत महान उपलब्धि हम इनको देने की कोशिश की गई तो उन्होंने क्या किया, उसको लेने से मना कर दिया। अचीवमेंट, ये जो अचीवमेंट शब्द देख रहे हो आप लोग, अचीवमेंट का मतलब होता है उपलब्धि। If you work hard and know where you are going, you will get there. और उन्होंने क्या बोला कि अगर आप मेहनत करो और ये जान लो कि आपको, आप कहाँ जा रहे हो या आपको कहाँ जाना है, तो आप एक दिन उस जगह पे, उस, अ, जो आपने गोल सेट किया है वहाँ पे ज़रूर पहुँच जाओगे। And she got right to the top, the world's most sought after multi-percussionist with the mastery of some thousand instruments. और यही चीज़ एवलिन ग्लेनी के साथ भी हुई। क्या हुई कि वो दुनिया की सबसे अच्छी तालवादक बन गई और वो इतनी अच्छी तालवादक थी बच्चों कि उनकी मास्टरी थी। मास्टरी होना का मतलब क्या होता है? एक ऐसा व्यक्ति जो किसी चीज़ में पारंगत हो, है ना? तो उनको कई हज़ार इंस्ट्रूमेंट्स में पारंगत हासिल हो चुकी थी। एंड हेक्टिक इंटरनेशनल शेड्यूल और कैसा था? वो कई देश विदेशों में जाया करती थी। हेक्टिक का मतलब वैसे तो होता है बच्चों चहल पहल भरा, है ना? और इंटरनेशनल शेड्यूल क्या होता है कि भाई इस पूरे ये जो आप लाइन देख रहे हो ना, ये तीनों शब्द, इन तीनों का हम जब मिला के मतलब देखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि उनका जो पूरा दिन था, है ना, वो किस तरह का था कि वो कभी इस देश में जाती थी, कभी उस देश में जाती थी, हर देश में जाके वो क्या करती थी, अपने संगीत का प्रदर्शन करती थी और वो कई इनाम इस चीज़ के लिए हासिल कर चुकी थी। It is intriguing to watch Evelyn function so effortlessly without hearing. और ये काफ़ी ज़्यादा लुभावना था। इंट्रूगिंग, इंट्रूगिंग का मतलब होता है लुभावना। तो ये काफ़ी ज़्यादा लुभावना था एवलिन को इतने अच्छे से बिना किसी, किसके, बिना किसी गलती के, एफर्टलेसली, बहुत आराम से, सहजता से परफॉर्म करते हुए देखना। और कैसे वो परफॉर्म कर लेती थी इतनी सहजता से, भले ही वो सुन नहीं पाती। तो ये जो चीज़ थी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, लुभावनी थी। In our two hour discussion she never missed a word. हमारी जो दो घंटे की बातचीत हुई, डिस्कशन, डिस्कशन ये जो शब्द है ना आपके सामने, डिस्कशन का मतलब होता है ये जो बातचीत हुई दो घंटे की, उन्होंने उस दो घंटे की बातचीत में एक भी शब्द मिस नहीं किया बच्चों। Men with bushy beards give me trouble, she laughed. और उन्होंने हँसते हुए क्या बोला, लाफ करते हुए हँसते हुए क्या बोला कि ऐसे आदमी जिनकी कैसी होती है, बड़ी हुई, बहुत ज़्यादा बड़ी हुई दाढ़ी होती है, वो कैसे लगते हैं, वो मुझे अच्छे नहीं लगते। गिव मी ट्रबल, ट्रबल का वैसे तो मतलब क्या होता है, मुसीबत, है ना, पर यहाँ पे इस वाक्य में इसका मतलब है कि मुझे ऐसे व्यक्ति या ऐसे आदमी नहीं पसंद जिनकी बड़ी हुई और बहुत ही ज़्यादा गहरी दाढ़ी होती है। It is not just watching the lips, it's the whole face, especially the eyes. और ऐसा नहीं है कि भाई उनके सिर्फ, अ, लिप्स दिख रहे हैं, होंठ दिख रहे हैं, लेकिन उनका जो पूरा चेहरा है वो ही अजीब हो जाता है, खासकर की आंखें। She speaks flawlessly with a Scottish lilt. और वो बिना किसी खोट के, फ्लॉलेसली मतलब बिना किसी खोट के, स्कॉटिश यानी स्कॉटलैंड की जो भाषा की जो लय होती है, लिल्ट मतलब लय है ना, वो उसी स्कॉटिश लिल्ट में बोल रही थी, उसी लय में बोल रही थी। तो बच्चों क्या हुआ, भले ही एवलिन, अ, ग्लेनी जो थी वो सुन नहीं सकती थी, उनके सुनने की शक्ति काफ़ी ज़्यादा कम थी, पर वो बोल तो सकती थी। और वो जो बोलने का जो उनका तरीका था, उनकी जो लय थी वो कैसी थी, स्कॉटिश थी।
My speech is clear because I could hear till I was eleven, she says. और उन्होंने क्या बोला कि मेरी जो बोलना, जो मेरी बोली है वो बिल्कुल साफ है और इसका कारण ये है कि मैं 11 साल की उम्र तक तो सुन सकती थी। But that doesn't explain how she managed to learn French and master basic Japanese. तो 11 साल तक तो उनको सुनाई देता था, हमने जाना भी था ये बात, पर 11 साल के बाद हमने ये पढ़ा था कि भाई उनके उसके बाद में उनको क्या लगानी पड़ी, हियरिंग एड, वो कान की मशीन लगानी पड़ी, है ना। क्यों? क्योंकि उनके सुनने की शक्ति बहुत ज़्यादा क्षीण हो गई थी। लेकिन फिर भी ये समझ नहीं आता कि उसके बाद भी सुनने की शक्ति नहीं है, फिर भी वो इतने अच्छे से फ्रेंच भाषा और जापानीज़ भाषा बोल कैसे सकती हैं? वो तो उन्होंने कभी सुनी ही नहीं। क्यों? क्योंकि उनकी सुनने की शक्ति बहुत ज़्यादा कम है। तो ये बहुत ही अजीब था कि वो फिर भी उनकी बोलने की सुनने की शक्ति ना होने के बावजूद भी फ्रेंच और स्कॉटिश, फ्रेंच और जापानीज़ दोनों भाषाएँ अच्छे से समझ सकती थी और उनको बोलनी भी आती थी, और स्कॉटिश में तो उनको क्या थी, पारंगत हासिल ही थी, है ना बच्चों? अच्छी थी ना ये कहानी? भाई अभी कहानी ख़त्म नहीं हुई है, अभी हम उनके बारे में और जानेंगे, लेकिन कैसे जानेंगे इसी वीडियो के अगले भाग में। तो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 10 में संस्कृत व्याकरण विषय में समास।
विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम व्याकरण के एक नवीन विषय का अध्ययन करेंगे और आज का हमारा विषय है विद्यार्थियों समासः। विद्यार्थियों, आज की कक्षा के अंतर्गत हम समास के सामान्य परिचय को जानेंगे कि समास किसे कहते हैं, समास के कितने भेद हैं। तो चलिए विद्यार्थियों, कक्षा की ओर अग्रसर होते हैं और समास के विषय में जानते हैं। विद्यार्थियों, सर्वप्रथम हम जानेंगे कि समास जो पद है वह किस प्रकार से बना हुआ है। तो विद्यार्थियों, जो समास पद है वहां पर सम उपसर्ग है, अश धातु है और घय प्रत्यय है। इस प्रकार से विद्यार्थी जो समास है वह सम उपसर्ग, अस धातु, घय प्रत्यय से निर्मित है और पद क्या बनता है, समास है। समास से क्या तात्पर्य है विद्यार्थियों, यहां पर बताया गया है समशनम समासः। समशनम समासः तात्पर्य है विद्यार्थियों संक्षिप्तीकरण ही समास है। अब वह संक्षिप्तीकरण किस प्रकार से है, बताया गया है बहुनाम पदानाम मेलने एक पद भवनम, अर्थात बहुत सारे पदों का मिलन होकर एक पद बन जाना ही समास है। विद्यार्थियों, दो या दो से अधिक पद जब मिलकर एक ही पद बन जाते हैं तो उसे समास कहते हैं। बताया गया है कि परस्परान्वितानाम पदानाम एकत्रीकरणम समासः। इस प्रकार से विद्यार्थियों, समास का हमने सामान्य तौर पर यह अर्थ निकाला है कि संक्षिप्तीकरण ही समास है। अब विद्यार्थियों, समास के बारे में जानते हैं कि समास किसे कहते हैं और वह किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी है। विद्यार्थियों, बताया गया है कि दो या दो से अधिक परस्पर अन्वित संबद्ध समर्थ पदों के बीच में स्थित विभक्ति आदि का लोप करके एक पद बनाया जाना समास है। अब यहाँ पर विद्यार्थियों बताया गया है कि दो या दो से अधिक पद क्या है, परस्पर अन्वित अर्थात संबंध समर्थ पदों के बीच में। अब पद यहाँ पर विद्यार्थियों समर्थ होने चाहिए, जो समर्थ नहीं है पद उनके अंतर्गत समास नहीं होगा। उसी प्रकार से देखिए विद्यार्थी, उदाहरण के तौर पर हम समझते हैं कि हमने कहा बांझ का पुत्र। अब विद्यार्थी यहाँ पर जो पद है वह समर्थ नहीं है, क्योंकि बांझ का कोई पुत्र नहीं होता है। अगर पुत्र है तो वह बांझ नहीं है और बांझ है तो वह पुत्र नहीं है। इस प्रकार से जो दोनों पद हैं वह क्या है विद्यार्थियों, वह समर्थ नहीं है। तो समास किसके अंतर्गत होगा, समर्थ पदों के बीच में होगा। और होने के उपरांत क्या होगा विद्यार्थियों, वहाँ पर विभक्ति आदि का लोप होकर वहाँ पर एक पद हो जाएगा, उसे कहते हैं हम समास। इसी प्रकार से विद्यार्थी उदाहरण के तौर पर हम समझ सकते हैं कि दशरथस्य पुत्र है। अब यहाँ पर हमारे सम्मुख दो पद हैं, दशरथस्य और पुत्र है। इन दोनों पदों के मध्य क्या होगा, समास होगा और समास होने के उपरांत यहाँ पर एक पद हो जाएगा। उसी प्रकार से विद्यार्थी देखिए, इस विग्रह में दशरथ के अंत में स्थित षष्ठी विभक्ति के चिन्ह श। अब विद्यार्थियों षष्ठी विभक्ति के अंतर्गत यह पद है दशरथस्य। दशरथ जो शब्द है उसकी षष्ठी विभक्ति एक वचन में पद बनता है दशरथस्य। तो यहाँ पर बताया गया है कि षष्ठी विभक्ति के चिन्ह के रूप में हम यहाँ पर लेते हैं कि श बना हुआ है, तो बता रहे हैं कि श का लोप होकर दशरथ पुत्र है बनना समास कार्य है। अब विद्यार्थियों हम यहाँ पर सामान्य तौर पर समझ सकते हैं कि षष्ठी विभक्ति के अंतर्गत हमने वहाँ पर चिन्ह लिया है श। अगर श का लोप करने के उपरांत हम यदि अगर आगे का पद उसके अंदर मिला लेते हैं तो वह क्या है, वह है विद्यार्थियों समास कार्य। तो यहाँ पर हमने समझा विद्यार्थियों समर्थ पद क्या है, उसके उपरांत विभक्ति आदि का लोप किस प्रकार से होकर एक पद बनता है। दशरथस्य पुत्र है के अंतर्गत हमने षष्ठी विभक्ति का जो चिन्ह है श, उसका लोप करके हमने बनाया दशरथ पुत्र है। और यह कार्य किसके अंतर्गत होता है, वह होता है समास के अंतर्गत। आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, दो पदों में प्रथम पद को पूर्व पद तथा द्वितीय अथवा अंतिम पद को उत्तर पद कहा जाता है। विद्यार्थियों समास सामान्य तौर पर दो पदों के मध्य होता है, पद दो या दो से अधिक भी हो सकते हैं। तो वहाँ पर बताया गया है विद्यार्थियों कि पूर्व पद किसे कहेंगे और उत्तर पद किसे कहेंगे। तो बताया विद्यार्थियों दो पदों में प्रथम जो पद है, पूर्व का जो पद है वह क्या कहलाएगा विद्यार्थियों, वह पूर्व पद कहलाएगा। प्रथम पद क्या कहलाएगा, पूर्व पद कहलाएगा। और जो द्वितीय या अथवा अंतिम पद है वह क्या कहलाएगा, उत्तर पद कहा जाएगा या कहलाएगा। तो विद्यार्थियों, जो हमारी पंक्ति है, दो पदों में प्रथम पद को पूर्व पद तथा द्वितीय अथवा अंतिम पद को उत्तर पद कहा जाता है। अब हमने जो उदाहरण लिया था दशरथ से पुत्र है, उसका हमने समास कार्य किया, दशरथ पुत्र है। अब उसके अंतर्गत विद्यार्थी जो दशरथ है वह क्या है, वह है पूर्व पद, और जो पुत्र है वह क्या है, उत्तर पद। इस प्रकार से विद्यार्थियों हम समझ सकते हैं कि पूर्व पद किसे कहेंगे और उत्तर पद किसे कहेंगे। समास के प्रसंग में अर्थ को बताने वाले पदों के समूह के विग्रह को व्यस्त पद भी कहा जाता है। अब विद्यार्थी ये बता रहे हैं कि जो समास का प्रसंग है, उस समास के प्रसंग में जो अर्थ को बताने वाले पद है, उन पदों के समूह का जो विग्रह है, उस विग्रह को क्या कहते हैं विद्यार्थियों, व्यस्त पद कहते हैं। अब हमने जो उदाहरण लिया है विद्यार्थियों, दशरथस्य पुत्र है, इसके अंतर्गत दशरथस्य पुत्र है क्या है विद्यार्थियों, विग्रह पद है। और समास कार्य के बाद बने रूप को समस्त पद कहा जाता है। अब हमने दशरथस्य पुत्र है, इसका समास कार्य किया, पद हमारे सम्मुख आया दशरथ पुत्र है, इसको कहेंगे विद्यार्थियों हम समस्त पद। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने व्यस्त पद और समस्त पद को जाना है। इस प्रकार से विद्यार्थियों हम इसको विग्रह भी कह सकते हैं। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने यहाँ पर जाना है कि व्यस्त पद किस प्रकार से होता है और किसे कहते हैं, उसी प्रकार से जो समस्त पद है उसे किसे कहते हैं, यह हमने यहाँ पर जाना है। अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, समास के कितने प्रकार हैं और उनका क्या सामान्य अर्थ है। चलिए विद्यार्थियों आरंभ से शुरू करते हैं। पूर्व पद और उत्तर पद हमने जान लिया है कि पूर्व पद किसे कहेंगे और उत्तर पद किसे कहेंगे। तो बता रहे हैं कि पूर्व पद और उत्तर पद में अर्थ की प्रधानता के आधार पर समास के भेद किए जा सकते हैं। अब विद्यार्थियों जो समास के भेद हैं वह पूर्व पद और उत्तर पद के जो अर्थ हैं उनके आधार पर किए गए हैं और किए जा सकते हैं। अब विद्यार्थियों उन भेदों के अंतर्गत सर्वप्रथम आता है अव्ययी भाव समासः। अब अव्ययी भाव समास के अंतर्गत क्या होता है, कहां पर पूर्व पद होता है, कहां पर उत्तर पद होता है, उसके बारे में हम जानते हैं। देखिए विद्यार्थियों, इस समास में प्रायः पूर्व पद के अर्थ की प्रधानता होती है। अब विद्यार्थियों हमने दो पद जाने हैं, पूर्व पद और उत्तर पद। पूर्व पद के अंतर्गत हमने जाना, हमने जो उदाहरण लिया था दशरथस्य पुत्र है, उसके अंतर्गत हमने दशरथ जो है वह क्या है, पूर्व पद है, और पुत्र है क्या है विद्यार्थियों, वहां पर उत्तर पद है। तो यह बता रहे हैं कि इस समास में प्राय पूर्व पद के अर्थ की प्रधानता होती है, तो पूर्व पद जो है उसकी प्रधानता यहां पर होती है। देखिए उदाहरण के माध्यम से समझते हैं विद्यार्थियों।
उपकृष्णम हतः। हतः हम बाद में लेते हैं, सर्वप्रथम हम अध्ययन करते हैं यहाँ से। उपकृष्णम हमारे पास में अव्ययी भाव समास है, उसका एक उदाहरण है उपकृष्णम। तो हमने यहाँ पर विद्यार्थी यहाँ पर पढ़ा कि प्रायः पूर्व पद, प्रायः अर्थात हमेशा पूर्व पद की प्रधानता हो ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, लेकिन प्रायः पूर्व पद की प्रधानता होती है। तो विद्यार्थी यहाँ पर बता रहे हैं कि जो प्रायः पूर्व पद के अर्थ की प्रधानता होती है, तो यहाँ पर उपकृष्णम के अंतर्गत पूर्व पद क्या है और उत्तर पद क्या है, सर्वप्रथम वह देखते हैं। तो यहाँ पर पूर्व पद क्या है विद्यार्थियों, उप है, और उत्तर पद क्या है विद्यार्थियों, यहाँ पर उत्तर पद है कृष्णम। तात्पर्य अब इस पद का अर्थ क्या है विद्यार्थियों, हत है। आगे हम यहाँ पर जोड़ते हैं हत है। तो किस प्रकार से जो पूर्व पद है उसकी प्रधानता होती है, अर्थ के माध्यम से समझते हैं। कृष्ण के समीप वाला, उपकृष्णम से क्या तात्पर्य है, कृष्ण के समीप, और हत है तो क्या होगा, कृष्ण के समीप वाला मारा गया। अब विद्यार्थियों यहाँ पर जो हमारा पद है उपकृष्णम, इसके अंतर्गत कृष्ण और उप हमारे पास में दो पद है। पूर्व पद से तात्पर्य है समीप वाला और उत्तर पद से तात्पर्य है कृष्ण। और पूरा यदि अगर हम वाक्य बनाते हैं हतः लगा के, तो हमारे पास में अर्थ आता है कि कृष्ण के समीप वाला मारा गया। अब विद्यार्थियों यहाँ पर कृष्ण नहीं मारा गया है, मारा कौन गया है, कृष्ण के पास वाला या समीप वाला। तो यहाँ पर जो उप है उसकी प्रधानता है। यहाँ कृष्ण का अर्थ प्रधान नहीं होकर समीप वाले अव्यय उप का अर्थ प्रधान है। अब हम यह विषय जान चुके हैं कि अव्ययी भाव समास के अंतर्गत प्रायः पूर्व पद के अर्थ की प्रधानता होती है। अब विद्यार्थियों हम आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए आगे है विद्यार्थियों तत्पुरुषः समासः, तत्पुरुष समासः। इस प्रकार से इस समास में प्रायः उत्तर पद के अर्थ की प्रधानता होती है। अब यहाँ पर हम समझेंगे विद्यार्थियों, जो हमने अव्ययी भाव समास का अध्ययन किया उसके अंतर्गत हमने अध्ययन किया कि किस प्रकार से पूर्व पद के अर्थ की प्रधानता होती है। अब यहाँ पर बता रहे हैं विद्यार्थियों इस समास के अंतर्गत उत्तर पद के अर्थ की प्रधानता होती है। देखिए उदाहरण के तौर पर हम समझते हैं दशरथ पुत्र है। अब यहाँ पर विद्यार्थियों हमारे पास में दो पद है, दशरथ और पुत्र। इसके अंतर्गत हम जानते हैं कि जो दशरथ है वह क्या है, वह है पूर्व पद, और जो पुत्र है वह क्या है, उत्तर पद। अब यहाँ पर बता रहे हैं विद्यार्थियों की उत्तर पद की प्रधानता होती है। अब दशरथ पुत्र है से क्या तात्पर्य है, दशरथ का पुत्र। अब इस प्रकार से विद्यार्थियों हम हता लगाकर यहाँ पर इसका जो वाक्य है उसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए दशरथ का पुत्र मारा गया। अब विद्यार्थियों यहाँ पर यह बता रहे हैं कि उत्तर पद की प्रधानता किस प्रकार से होती है। तो हम देख रहे हैं कि विद्यार्थियों पूर्व पद क्या है दशरथ, और उत्तर पद क्या है पुत्र। तो यहाँ पर कौन मारा गया है, यहाँ पर मारा गया है पुत्र। तो दशरथ का उससे कोई संबंध है तो वह संबंध क्या है विद्यार्थियों, वह उसका पुत्र है और वह पुत्र मारा गया है। इस कारण से यहाँ पर क्या है विद्यार्थियों, उत्तर पद के अर्थ की प्रधानता है।
यहाँ दशरथ के अर्थ की प्रधानता नहीं होकर पुत्र के अर्थ की प्रधानता हुई है। इस प्रकार से विद्यार्थी जो तत्पुरुष समास है उसके अंतर्गत जो उत्तर पद है उसकी प्रधानता होती है। आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, तत्पुरुष समास का ही एक भेद कर्मधारय समास। अब विद्यार्थी तत्पुरुष समास है उसका ही एक भेद क्या है? कर्मधारय समास। तथा कर्मधारय समास का ही एक भेद द्विगु समास होता है। अब विद्यार्थियों हमने यहाँ पर अध्ययन किया है कि तत्पुरुष समास का एक भेद कर्मधारय और कर्मधारय का एक भेद क्या है विद्यार्थियों? द्विगु। इस कारण कर्मधारय समास एवं द्विगु समास में भी उत्तर पद के अर्थ की प्रधानता होगी। ठीक है विद्यार्थियों, हमने यह समझ लिया है कि तत्पुरुष में उत्तर पद के अर्थ की प्रधानता होने के कारण जो उसके भेद है, प्रथम भेद क्या बताया? कर्मधारय समास, और उस कर्मधारय समास का भेद द्विगु समास, दोनों में उत्तर पद के अर्थ की प्रधानता होगी। आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, बहुव्रीहि समास। इस समास में प्रायः अन्य पद के अर्थ की प्रधानता होती है, अर्थात पूर्व पद उत्तर पद से भिन्न अन्य किसी तीसरे पद के अर्थ की प्रधानता होती है। अब विद्यार्थियों यहाँ पर इस समास के अंतर्गत न तो पूर्व पद प्रधान है न ही उत्तर पद प्रधान है, यहाँ पर तो अन्य अर्थ ही प्रधान है। उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। रूपवद भार्या, रूपवद भार्या से तात्पर्य है रूपवती पत्नी। अब विद्यार्थी यहाँ पर बता रहे हैं कि हत है, तो रूपवद भार्या हत है, ऐसा व्यक्ति जिसकी भार्या अर्थात पत्नी रूपवती है वह मारा गया। इस प्रकार से विद्यार्थी यहाँ पर पूर्व पद क्या है? रूपवद। उत्तर पद क्या है? भार्या। अब न तो रूपवद मारा गया है न भार्या मारी गई है, मारा कौन गया है? जिसकी वह पत्नी है, अर्थात अन्य व्यक्ति मारा गया है। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने यहाँ पर समझा कि बहुव्रीहि समास के अंतर्गत तीसरे पद के अर्थ की प्रधानता होती है। आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, आगे है द्वंद्व समास। इस समास में पूर्व पद एवं उत्तर पद दोनों के अर्थ की प्रधानता होती है। अब इस समास के अंतर्गत विद्यार्थियों पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही पदों के अर्थ की प्रधानता होती है। किस प्रकार से? अतः कहा जाता है कि द्वंद्व समास में प्रायः उभय पद प्रधान होते हैं। अब उभय पद हो गए, पूर्व पद और जो उत्तर पद है दोनों की प्रधानता होती है। अब विद्यार्थियों हम इसे उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। देखिए रामकृष्णौ हतः। अब यहाँ पर हमारे पास में समास युक्त पद क्या है? रामकृष्णौ, हम लगा देते हैं हतः। वाक्य का तात्पर्य क्या है विद्यार्थियों? राम और कृष्ण मारे गए। अब इससे क्या तात्पर्य हो विद्यार्थियों? राम भी मारा गया और कृष्ण भी मारा गया, अर्थात दोनों ही मारे गए हैं, तो दोनों ही अर्थ की प्रधानता है। तो यहाँ पर विद्यार्थियों पूर्व पद राम और उत्तर पद कृष्ण दोनों के ही अर्थ की प्रधानता है। यहाँ मरने के प्रसंग में राम और कृष्ण दोनों के अर्थ की प्रधानता है। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने बहुव्रीहि समास को समझा है। अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, आगे बताया गया है केवल समास है।
उपर्युक्त समासों से बचे हुए विषय को केवल समास का विषय माना जाता है, अतः केवल समास को विशेष संज्ञा से रहित समास माना जाता है। अब विद्यार्थियों, हमने जो समास है उनका अध्ययन किया, उसके उपरांत कोई शेष बचता है तो वह किसके अंतर्गत आएगा? वह आएगा विद्यार्थियों केवल समास के अंतर्गत। और इसे क्या माना गया है? विशेष संज्ञा से रहित, अर्थात यहाँ पर कोई विशेष संज्ञा नहीं होती है। कहा गया है विशेष संज्ञा विनिर्मुक्त है केवल समास है, इस प्रकार से कथन है। अव्ययी भाव समास के अंतर्गत क्या-क्या होता है? अव्ययी भाव समास है। अव्ययी भाव समास में प्रायः पूर्व पद के अर्थ की प्रधानता होती है। अब विद्यार्थी जो अव्ययी भाव समास है, उस अव्ययी भाव समास के अंतर्गत जो दो पद होते हैं, पूर्व पद और उत्तर पद, उन पदों के अंतर्गत जो पूर्व पद है उसकी प्रधानता होती है। अब विद्यार्थी विगत कक्षा में हमने जाना है कि पूर्व पद किसे कहते हैं, उत्तर पद किसे कहते हैं। तो इस समास के अंतर्गत विद्यार्थी जो पूर्व पद है उसकी प्रधानता होती है। यह पूर्व पद प्रायः अव्यय होता है। अब विद्यार्थी ये जो पूर्व पद है जिसकी प्रधानता होती है वह क्या होता है? वह होता है अव्यय होता है। अतः कहा जा सकता है कि अव्ययी भाव समास में अवयव के अर्थ की प्रधानता होती है। अब हमने यहाँ पर जाना है विद्यार्थियों जो पूर्व पद है वह क्या है? अव्यय है और अव्यय की ही प्रधानता होती है। तो यहाँ पर सीधा सीधा कहा गया है कि अव्ययी भाव समास के अंतर्गत अवयव पद की प्रधानता होती है। अव्ययी भाव समास में बनने वाले समस्त पद अव्यय होते हैं। अब विद्यार्थियों अव्ययी भाव समास के अंतर्गत जो समस्त पद होगा वह समस्त पद क्या होगा? अव्यय होगा। यहाँ पर ऐसा बताया गया है। चलिए आगे और जानते हैं। देखिए ये सभी समस्त पद नपुंसक लिंग में भी होते हैं। अब विद्यार्थियों समास कार्य करने के उपरांत जो समस्त पद बनकर आएगा अव्ययी भाव समास के अंतर्गत वह क्या होगा? वह होगा विद्यार्थियों नपुंसक लिंग। नपुंसक लिंग में होने के कारण शब्द के अंत में स्थित दीर्घ स्वर को ह्रस्व कार्य भी हो जाता है। यदि समस्त पद के अंत में ह्रस्व अ है तो अ के स्थान पर अम हो जाएगा। अब यहाँ पर विद्यार्थी ये बता रहे हैं कि जो अंत में स्थित दीर्घ स्वर है, अगर उस पद के अंत में कोई दीर्घ स्वर है तो उस दीर्घ स्वर को क्या कर दिया जाएगा? ह्रस्व स्वर कर दिया जाएगा। यदि अगर वहाँ पर मान लो ए है तो उस ए को क्या कर दिया जाएगा विद्यार्थियों? वहाँ पर अम कर दिया जाएगा। सभी समासों में पूर्व पद के अंत में स्थित न का लोप हो जाता है। यहाँ पर सामान्य तौर पर बताया गया है कि जो सभी समास है उस उन सभी समासों के अंतर्गत जो पूर्व पद है उस पूर्व पद के अंतर्गत यदि अगर अंत में न है तो उस न का लोप कर दिया जाएगा। लोप करने से तात्पर्य है विद्यार्थियों वहाँ पर उसे हटा दिया जाएगा। जैसे मान लो विद्यार्थियों हमने राजन शब्द है, अगर वह पूर्व पद में है तो वहाँ पर अंत में न है तो उस न को क्या करेंगे, वहाँ से हटा देंगे। इस प्रकार से यहाँ पर बताया गया है। चलिए आगे देखते हैं विद्यार्थियों।
कहा गया है कि यदा विभक्ति समीप इत्यादिषु अर्थेषु वर्तमानम अव्यय पदम सुबन्तेन सह नित्यं समस्यते तदा असौ अव्ययीभाव समासो भवति। जब विभक्ति समीप इत्यादि अर्थों में वर्तमान अवयव पद के साथ सुबंत के साथ सुबंत के साथ नित्य समास होता है, तब अव्ययी भाव समास होता है। अब विद्यार्थी यहाँ पर बताया है विभक्ति इत्यादि अर्थों में, विभक्ति समीप इत्यादि अर्थों में वर्तमान अवयव पद के साथ, अर्थात विभक्ति आदि अर्थों के अंतर्गत जो वर्तमान अवयव पद है उनके सुबंत के साथ नित्य समास होता है, तब अव्ययी भाव समास होता है। अब आगे और देखते हैं विद्यार्थियों, अस्य समासस्य प्रथम शब्दः अव्ययम भवति। इस समास में जो प्रथम शब्द है, जो प्रथम पद है या पूर्व पद है, वह क्या होता है? वह अव्यय होता है। अवयव शब्दार्थस्य अर्थात पूर्व पदस्य प्रधानता भवति। अवयव शब्द के अर्थ में अर्थात जो पूर्व पद है उसकी प्रधानता होती है। अव्ययी भाव समास के अंतर्गत जो पूर्व पद है उस पद की प्रधानता होती है और वही अव्यय होता है। समासस्य पदद्वयं मिलित्वा अव्ययम भवति। समास के दोनों पद मिलकर अव्यय हो जाते हैं। अव्ययी भाव समासः नपुंसक लिंगस्य एक वचने भवति। अव्ययी भाव समास में जो अव्ययी भाव समास है वह नपुंसक लिंग का एक वचन होता है। अब विद्यार्थियों हमने यहाँ पर यह जाना कि अव्ययी भाव समास के अंतर्गत जो पूर्व पद है उसकी प्रधानता होती है, वह पूर्व पद अव्यय होता है। इस कारण से जो समस्त पद है वह भी अव्यय होता है और वह समस्त पद नपुंसकलिंग एक वचन के अंतर्गत होता है। यह सारी बातें हमने यहाँ पर जानी है। अब विद्यार्थियों हम उदाहरणों की ओर अग्रसर होते हैं और उसे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए विद्यार्थियों, समीप आदि अर्थों के अंतर्गत यहाँ पर बताया विद्यार्थियों विभक्ति समीप इत्यादि अर्थों में। अब विभक्ति समीप इत्यादि अर्थों में किस प्रकार से अव्ययीभाव समास होता है यहाँ पर हम देखेंगे। हरौ इति, अब यहाँ पर विद्यार्थियों विभक्ति अर्थ के अंतर है। अब विभक्ति कौन सी, यहाँ पर सप्तमी विभक्ति के अर्थ में अव्ययी भाव समास होगा। अब सप्तमी विभक्ति के अर्थ में अव्ययी भाव समास होगा हरौ इति। अब यहाँ पर विद्यार्थियों सप्तमी विभक्ति के अर्थ के अंतर्गत यहाँ पर अव्यय लाएँगे, अव्यय यहाँ पर उपसर्ग के रूप में आएगा, तो उपसर्ग यहाँ पर क्या आएगा विद्यार्थियों, अधि उपसर्ग आएगा। अब यहाँ पर अधि उपसर्ग के साथ समास होगा हरौ इति और पद क्या बनेगा, अधि हरि, इस प्रकार से। और तात्पर्य क्या है विद्यार्थियों अधिहरि का, अधिहरि का तात्पर्य है हरि में, क्योंकि सप्तमी विभक्ति के अर्थ में है। उसी प्रकार से विद्यार्थियों ग्रामे इति सप्तमी विभक्ति के ही अर्थ में है। अव्यय कौन सा आएगा यहाँ पर, अव्यय पद कौन सा आएगा या उपसर्ग कौन सा आएगा, यहाँ पर उपसर्ग आएगा विद्यार्थियों अधि, और हमारे पास में समस्त पद क्या होगा, अधिग्रामम। तात्पर्य क्या है, गाँव में। अब विद्यार्थियों हमने यहाँ पर विभक्ति आदि अर्थों के अंतर्गत वहाँ पर अध्ययन किया था तो विभक्ति का हमने अध्ययन किया है। उसी प्रकार से हम जो शेष बचे हुए हैं उनका अध्ययन करते हैं। देखिए विद्यार्थियों, आगे है समीपार्थे, और समीपार्थे के अंतर्गत जो अव्यय है वह क्या होता है, जो उपसर्ग है वह क्या आता है, वह आता है उप। अब यहाँ पर विद्यार्थियों कृष्ण से समीपम, तो समीपार्थ क्या जो पद है वह आता है, जो अव्यय पद है वह क्या आता है, वह आता है उप, उपसर्ग। तो यहाँ पर विद्यार्थियों कृष्ण से समीपम, हमारे पास में समस्त पद क्या बनेगा, उपकृष्णम। अब तात्पर्य क्या होगा, कृष्ण के पास। अब यहाँ पर समास का क्या उपयोग है विद्यार्थियों, यदि अगर हम वाक्य का निर्माण करते हैं तो हम पूरा पद इस प्रकार से लिखेंगे कृष्णस्य समीपम, और यदि अगर समास करके हम उसे लिखते हैं तो संक्षिप्त रूप में हम लिख सकते हैं वहाँ पर उपकृष्णम, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से हम संक्षिप्त करके वाक्यों का प्रयोग करने के दौरान समास के पदों का प्रयोग कर सकते हैं संक्षिप्त रूप से। तो इसी प्रकार से विद्यार्थियों आगे का उदाहरण देखते हैं, गंगायाः समीपम। अब यहाँ पर समीप अर्थ में कौन सा उपसर्ग ले रहे हैं, उप, और यहाँ पर पद समस्त पद हमारे पास में क्या आएगा विद्यार्थियों, उपगंगम, अर्थात गंगा के पास। अब विद्यार्थियों हमने यहाँ पर सप्तमी विभक्ति के अर्थ के अंतर्गत अधि उपसर्ग, समीप अर्थ के अंतर्गत उप उपसर्ग। अब आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, अभावार्थे। अभाव अर्थ के अंतर्गत विद्यार्थियों निर उपसर्ग का प्रयोग करते हैं और उपसर्ग का प्रयोग करने से पूर्व जो पद है उसका अध्ययन करते हैं। देखिए पक्षी मक्षिकाणाम अभावः, अभाव अर्थ में निर पद क्या बनेगा विद्यार्थियों, समस्त पद निरमक्षिकम, अर्थात अभाव। मक्षी से क्या तात्पर्य विद्यार्थियों, मक्खियों का अभाव, इसका तात्पर्य होगा। मसकानाम अभावः, अभाव अर्थ में निरुपसर्ग क्या बनेगा, निरमशकम। अब मशक से क्या तात्पर्य विद्यार्थियों, मच्छर, अर्थात मच्छरों का अभाव, इस प्रकार से यहाँ पर इसका अर्थ होता है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों, समृद्धि अर्थ में तो यहाँ पर सु जो अव्यय है उसका प्रयोग होगा। अब सु अव्यय के अंतर्गत विद्यार्थी देखते हैं अभ्यासानाम समृद्धि। अब समस्त पद क्या होगा, स्वाभ्यासम। तात्पर्य क्या होगा, अभ्यास की समृद्धि या अभ्यास की अधिकता, उसका तात्पर्य होगा। यवनानाम वृद्धि, वृद्धि अर्थे दुराव्य। अब दूर के अंतर्गत क्या होगा विद्यार्थियों, समास बनकर क्या आएगा हमारे सम्मुख, यवनानाम वृद्धि दुरयवनम, अर्थात जो यवन वंशी है उनकी कमी। इसी प्रकार से विद्यार्थियों हिमस्य अत्ययः, अत्ययार्थे क्या अव्यय होगा, अति, और पद क्या बनेगा, हिमस्य अत्यय अति हिमम, अर्थात हिम की अधिकता। वर्षायः अत्ययः, ज़्यादा होना, इसका तात्पर्य है अत्ययार्थे ज़्यादा होना। अव्यय क्या आएगा? अति। हमारे पास में समस्त पद क्या बनेगा विद्यार्थियों? अति वर्षम, अर्थात वर्षा की अधिकता या वर्षा का ज़्यादा होना, इसका तात्पर्य है। शेष जो बचे हुए हैं विद्यार्थियों उनका भी अध्ययन करते हैं, देखते हैं। रथानाम पश्चात, ये हमारा विग्रह है। अब पश्चात अर्थे अव्यय क्या आएगा? अनु। हमारे पास में पद क्या बनेगा विद्यार्थियों? समस्त पद अनुरथम, अर्थात रथ के पीछे। गुणस्य योग्यम, योग्यतार्थे योग्य होने के, होने का भाव अनु। अब यहाँ पर गुणस्य योग्यम अनुगुणम, अर्थात गुण के योग्य। रूपस्य योग्यम अनुरूपम, अर्थात रूप के योग्य। दानस्य योग्यम अनुदानम, क्या बनेगा विद्यार्थियों? दान के योग्य। और इन सब का जो अर्थ है विद्यार्थियों वह क्या है? योग्यता अर्थ में अनु अव्यय का प्रयोग करते हुए हमने यहाँ पर समस्त पद बनाया है। दिनम दिनम प्रति विप्सा अर्थे, विप्सा से तात्पर्य विद्यार्थियों बार बार, यहाँ पर किस अव्यय का प्रयोग होता है? प्रति। अब यहाँ पर विद्यार्थियों पद क्या बनेगा? समस्त पद प्रतिदिनम, दिनम दिनम प्रति प्रतिदिनम, अर्थात दिन दिन, इस प्रकार से इसका अर्थ होगा। आगे की ओर देखते हैं विद्यार्थियों, शक्तिम अनतिक्रम्य। अब अनतिक्रम्य अर्थ के अंदर किस अव्यय का प्रयोग होगा? यथा। अब पद क्या बनेगा? समस्त पद यथा शक्ति, अर्थात शक्ति के अनुसार। अनतिक्रमार्थ से तात्पर्य विद्यार्थियों अर्थात जो उसकी योग्यता है उसका अतिक्रमण नहीं हो, तो अर्थ क्या हुआ वहां पर? शक्ति के अनुसार। हरे हे सादृश्यम, सदृश्य अर्थे, यहाँ पर सह अव्यय है और उसके साथ में हम जो पद है वह क्या बनेगा? हरे हे सादृश्यम स हरि। चक्रेण युगपत, इसको सही कर लेते हैं, चक्रेण युगपत योग पद्य अर्थे सह। अब विद्यार्थियों चक्रेण युगपत क्या बनेगा? स चक्रम, अर्थात चक्र के साथ। और हरे सादृश्यम स हरि से क्या तात्पर्य विद्यार्थियों? हरि जेषा। इस प्रकार से इन पदों का यहाँ पर अर्थ है। अब विद्यार्थियों हम आगे जो शेष बचे हुए पद हैं उन्हें देखते हैं। देखिए रामायण पर्यंतम, अर्थात पर्यंत अर्थ, पर्यंत अर्थ के अंतर्गत सह अव्यय, सह अव्यय लगाने पर क्या पद बनेगा? स रामायणम, अर्थात रामायण तक, इसका तात्पर्य हुआ। पर्यंत अर्थ से क्या तात्पर्य है? तक। तो स रामायणम रामायण तक। मास पर्यंतम, समस्त पद क्या होगा? सह मासम, क्या होगा? महीने तक। और वर्ष पर्यंतम अर्थात सह वर्षम वर्ष तक। अब विद्यार्थी यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर तो सह का सिर्फ सह बचा था और यहाँ पर हमने सह पूरा लिखा है। तात्पर्य यह है विद्यार्थियों, जब भी समय का प्रसंग होगा वहां पर सह पूरा लिखा जाएगा। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने इन उदाहरणों को समझा है। अब विद्यार्थियों परीक्षा में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं उनके विषय में जानते हैं। देखिए परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा विद्यार्थियों इस प्रकार से, अधोलिखित रेखांकित पदेषु समस्त पदानां विग्रहम अथवा विग्रह पदानां समासं कृत्वा समासस्य नामापि लिखत। अधोलिखित रेखांकित पदों में समस्त पदों के विग्रह अथवा विग्रह पदों के समास करके समास का नाम लिखो। अब यहाँ पर बताया गया विद्यार्थियों, रमेशः प्रतिवारम प्रयासम करोति। यहाँ पर प्रतिवारम का हमें क्या करना है विद्यार्थियों, समास कार्य करना है। गोविंदः यथाशक्ति दानं ददाति, मूर्खा प्रतिकूलम आचर आचरन्ति, स प्रतिदिनं देवालयं गच्छति, इदं स्थानं निर्जलम् अस्ति, स चक्रेण सह गच्छति। रमेशः प्रतिवारं प्रयासं करोति, रमेश प्रति प्रत्येक बार प्रयास करता है। गोविंद अपनी शक्ति के अनुसार दान देता है। मूर्ख प्रतिकूल आचरण करते हैं, वह प्रतिदिन देवालय जाता है। यह स्थान निर्जल निर्जल है अर्थात जल से रहित है, वह चक्र के साथ जाता है। अब विद्यार्थी यहाँ पर प्रतिवारम, यथाशक्ति, प्रतिकूलम, प्रतिदिनम, निर्जलम, चक्रेण सह, जो ये पद आए हैं उन पदों के अंतर्गत हमें समास कार्य करना है और समास कार्य के अंतर्गत जो समस्त पद हैं उनका विग्रह करना है और जो विग्रह है उनका क्या करना है विद्यार्थियों, समास कार्य करना है। चलिए इसे समझते हैं। देखिए प्रतिवारम, प्रतिवारम का हम किस प्रकार से करेंगे, वारम वारम प्रति, समास क्या होगा, अव्ययी भाव समास है। यथाशक्ति, शक्तिम अनतिक्रम्य, अव्ययी भाव समास है। प्रतिकूलम, कूलम कूलम प्रति अव्ययी भाव समास है। प्रतिदिनम, दिनम दिनम प्रति अव्ययी भाव समास है। निर्जलम, जलस्य अभावः अव्ययी भाव समासः। चक्रेण सह सचक्रम अव्ययी भाव समासः। इस प्रकार से जो प्रश्न है उस प्रश्न को हमने यहाँ पर हल किया है। अब विद्यार्थियों हम एक और उदाहरण की ओर अग्रसर होते हैं। देखिए उस उदाहरण में किस प्रकार से अधोलिखित समस्त पदानाम विग्रहम अथवा विग्रह पदानाम समासम कृत्वा समासस्य नामापि लिखत। अधोलिखित समस्त पदों के विग्रह अथवा विग्रह पदों के समास करके समास के नाम लिखो। इस प्रकार से यह हमारा प्रश्न है। अब विद्यार्थियों यहाँ पर पद दिए हुए हैं, विग्रह करके अथवा समास करके हमें यहाँ पर लिखना है और अंत में समास का नाम लिखना है। पदानी विग्रह समासम समासस्य नाम। अब विद्यार्थी पद दिए हुए हैं, अनुरूपम, अनुगंगम, हरौ इति कृष्णस्य समीपम। अब विद्यार्थियों इन एक एक पद को लेते हैं और उसे समास कार्य से युक्त करते हैं। देखिए विद्यार्थियों अनुरूपम, अब हमें इसका समास का विग्रह करना है। क्या विग्रह होगा, रूपस्य योग्यम, और समास क्या होगा, अव्ययी भाव समासः।
अनुगंगम गंगायाः समीपे अव्ययी भाव समासः। समास कार्य क्या होगा? गंगायाः समीपम, और इस के अंतर्गत समास कौन सा है? अव्ययी भाव समासः। हराउ इति, अब यहाँ पर क्या है विद्यार्थियों? अधि हरि अव्ययी भाव समासः। कृष्णस्य समीपम उपकृष्णम अव्ययी भाव समासः। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने यह देखा कि यहाँ पर जो समस्त पद है अनुरूपम, उसका विग्रह हमने क्या किया? रूपस्य योग्यम, अनुगंगम गंगायाः समीपे। अब यहाँ पर जो विग्रह पद है विद्यार्थियों उसको हम समास युक्त करते हैं, हरौ इति अधिहरि कृष्णस्य समीपम उपकृष्णम। इस प्रकार से विद्यार्थियों आज की कक्षा के अंतर्गत हमने समास के बारे में अध्ययन किया है और समास के अंतर्गत विद्यार्थियों हमने अव्ययी भाव समास का अध्ययन किया है। अब विद्यार्थियों अव्ययी भाव समास किस प्रकार से होता है, वहां पर अंत में क्या शेष रहता है, समस्त पद बनने के उपरांत वह किस लिंग के अंदर होता है, इन सभी बातों का हमने यहाँ पर अध्ययन किया है। अब विद्यार्थियों हम व्याकरण के एक नवीन विषय के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा नौ में अंग्रेजी विषय में बुक बी हाइव से द साउंड ऑफ म्यूजिक भाग एक व दो व कक्षा दस में संस्कृत व्याकरण विषय में समास। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में विज्ञान विषय में क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं भाग एक व कक्षा दस में विज्ञान विषय में पीएच स्केल व दैनिक जीवन में कुछ उपयोगी यौगिक।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur 313001।